इस एरिया में आधी जो गयवसाय करना की लोख कोई भी आएगे नहीं परामान ख्रामान ठीज सनगए एक अध्यो का सुधरना नंग होन चाहिए और ट्राफिक का सुधार्ना होनी चाहिए और इस शहर का फिर इस एरिया में रहने लायक नहीं रहेगा इसलिए आम ने इस एरिया के जो बड़े रोड्स हैं और जितने रोड्स रहे गए थे वो सभी रोड्स वो फांक्रिटाइजेशन कर रहे और उसमें जो अतिक यजे गुड्स हम और आना दिक गांकाम का जो बागा आरी है वो आम गोना निकालते हैं और जो रस्ते में आरी हैं आम इंको लेकिन आप जुट के पुरुद निकाली हैं, हम यह नहीं चाहते हैं, कि विकास के लिए सबी लोग आ गया है, और आपकी रस्ता, आपकी गर या रस्ते में आ रहे, आपकी दुकान, रस्ते में आ रहे, खुदो के निकाली है, हम को यह बिल्कुली पसंद नहीं है थी, बढ़ता गया, ऐसे इसे लोगों के पास साधन सामा चुरी बढ़ते गए, गाड़िया बढ़ते गए, तो अभी उससे के यातायाद से, डीपी प्लान के इसाब से रस्ते बढ़ा होना चाहिए, हम किसी को भेगर नहीं करना चाहिए, लेकिन उसको जो शाशन की नियम से, इसे प्रदान आवास योटना में उनको जो जो जिसका गर तुपेंगा, तो हम हंड़र का इंतरजामा कर रहे हैं, तो इसी प्रकार से अभी चंपा चोक से दंबली महल तक का रस्ता बढ़ा हो गया, उसमें भी कुछ लोग बार के लोग आके पार्किंग कर रहे हैं, वो भ परिवार, पवित्र रमजान मैने के में एक पांच लोग मर गए, वो बाहर मिकल नहीं सके, या फिर आमारा फाइर इंजिन वहां तब पहुंच नहीं सका, लेकिन ऐसे किसी के परिवार में नहीं होना चाहिए, हम हर जगा एंबुलेंस, फाइर इंजिन, छोटा सा छोटा पहुंचना चाहिए, ताकि किसी के घर में ऐसा आपर की ना है, इसलिए आम ये रस्ता पहले किस प्रकार से था, यहां कि लोगों को कुछी है, लेकिन अभी ये रस्ता पूरा सिमें कॉंक्रिटाजेशन हो गया, और जो जो बच्चे हैं, उस सभी रस्ते, ये पूरे कॉंक अभी तक खाली नी किया, उनके लिए क्या मैसे लोग शायद महापालिके का इंतजार कर रहे थे, या लोग कोलीस का फॉस्पार्टा लेके आने तक वो इंतजार कर रहे थे, आज हम आगे और आगे भी हम आते रहेंगे, तो हम ये नहीं चाहते हैं, मैं भाइबीच से किसी अगर मैं गाड़ी लगाओ तो मैं बीच रस्ते में भी परमाइब के लिए लिए, कौन बोलेगा फिर तो इसलिए तुछ गद तक हम 19-20 रहा तो हम छोड़ देंगे, लेकिन पूरा की पूरा अंदर आ गए, उससे यातायात का परिशानी हो रही है, या फार एंजन आने मे पूरा इरिया का जहाज़ा हमने मार्टी किया हुआ, तुस एरिया का निकालेगे, और किसी को अगर पूच ओ, घर में निकालने के वक्त है, आलग ही अप्ते बर से अनुस्वेंट करते रहे हैं कि तुछ भी तुछ निकालों, हमारे डिपार्टमेंटे सभी लोगों को बो बहुत ज्यादा नुख्या रहे है, चंपा चोक से जाना रोड़ बहुत बड़ा मास्टर प्लान है, और काफी सालों से रुका ववा है क्यूक्य क्लेक्टर अफिस और पंचाय समिद्थी आने के लिए, वही एक बहुत बढ़ा रोड़ माना जा रहा हु है, तो इसलिए जालना रोड और चमपा चोग का जो है हमारा मास्टर प्लाइन में उसका जॉइंट मेजरमेंट का हमने कारवाइट फुरू कर दिये और मैं लोगों का आवन करूँगा खुशी-खुशी से रजबंदी से आईए आपको जो पंदरदान आवास यूजना में हम घर दिलाएंगे और टीडियार चाहिए तो डीडियार ले लिजिए और लेकिन यह रस्ता होके रहेगा और क्यूंकि इसके पहले आपका जो बहुत बड़ा बिरगटना हुई थी एच पी ग्यास टैंकर का तो पूरा जालना रोड बंद होने के बाद शहर का कैसे जाएगी एक यातायात के लिए अच्छा रोड होना चाहिए हमने पहला अशनगर मशान भूमी से लेके यम जेम तक वो रस्ता भी खुला कर दिया वो रस्ता भी बड़ा हो गया है अशनगर एक सभी शेहरों के लोगों के लिए उसमें जो 40-50 लोगों का जो गर तूटेगा तो कि उस पर भी हमने दिल पर पत्तर रखके कारवाई करते हैं लेकिन वो कारवाई करने के टाइम पर उनका गर का भी इंतजामात हम करके ही वो तो इसके व अशनगर ना चाहिए शेयर की नांकलिया और या अलग अलग चीज खाना चाहिए यहां की गवसाय दंदा तूरिजम बढ़ना चाहिए इसके लिए बड़े रस्ते होना चाहिए और ट्राफिक का सुधारना होनी चाहिए अधरवाइस इस एरिया में रहने लाएक नहीं रह हैं और जितने जो रहे गए थे वो सभी रोट्स वो पॉंक्रिटाइजेशन कर रहे हैं और इसमें जो आतिक्रमन और अनानिक बादा आरी है वो आप बोरा निकालते हैं और जो रस्ते में आरी है हम उनको वीडियर बेनी कि लिए हमारी तायरी है लेकिन आप उतके पुरु नहीं है कि यहाँ पे मैं पोलीस की धौज पाटा लेके आके आधिक्रमन निकाल कि किसलिए कर रहा हूं तो देश नहीं है इस शहर है यह मलिक अंबर में बसा हुआ इस शहर को जैसे जैसे शहर बढ़ता गया ऐसे लोगों की पास साधन सामा चुरी बढ़ते गए गाडिया तो आभी उसी के यातायाद से डीपी प्लान के हिसाब से रस्ते बढ़ा होना चाहिए हम किसी को भेगर नहीं करना चाहिए लेकिन इसको जो शाशन की नियम से तो टीडियार वो या पैसा उनको नुवाज़ा करना है या फिस हमारे पंतफरतान आवास योजना में उनको ज जिसका घर तुटेंगा तो हम 100% उसको घर का इंतजामा कर रहे हैं तो इसी प्रकार से अभी चंपा चोक से दंब्ली महल तक का रस्ता बढ़ा हो गया इसमें भी कुछ लोग बार के लोग आके पार्किन कर रहे हैं वो भी आम वहान उठाई हैं और चंपा चोक से लेकि जा बाहर मिकल नहीं सके या फिर हमारा फाइर इंजिन वहां तक पहुंच नहीं सका लेकिन यह ऐसे किसी के परिवार में नहीं होना चाहिए हम हर जगा एंबुलेंस फाइर इंजिन छोटा चोटा चोटा गाड़ी भी पहुंचना चाहिए ताकि किसी के घर में ऐसा आपकी ना यह पूरा डेवलप्मेंट के सेरिया में भी हुगा ऐसा मैं आवां करें जनता के लिए क्या मैसेच देंगे जिन लोगों ने उनके लिए क्या मैसेच और चाहिए लोगों को कुशी और निकालना चाहिए एक आदमी का स्वार्च से पूरा कौन को बतनाम नहीं करना चाहिए पूरा कौन को नुक्सान होना नहीं चाहिए एक आदमी का किसी एक देखती नहीं अगर मैं गाड़ी लगाओ तो मैं बीच रस्ते में भी परमाइन के लिए लो कौन बोलेगा फिर तो इसलिए कुछ गत्तक हम 19-20 रहा तो हम छोड़ देंगे लेकिन पूरा की पूरा अंदर अगर उससे यादायात का परिशानी ओरी याव फाहिरेंजन ना आने में मुश्किलात दो इसलिए किसी को अगर निकालने के वक्त है आला कि अपने अप्ते वर से अनौस्मेंट करते रहे कि खुट भी निकालो हमारे डिपार्टमेंट ने सभी लोगों को बोला गया पिर कि अगर कुछ लोग रहे होंगे मैं उनको आवान दो हूंगा तो निकाल लीजी नहीं तो बहुत ज्यादा नुक्सार होता है चंपा चोक से जालना रोग बहुत बड़ा मास्टर प्लान है और काफी सालों से रुका हुआ है क्यूंकि क्लेक्टर ओफिस और पंचाय समिश् अभी लोगों का विकास होता है तू विलर लेके आएंगे फोर विलर लेके आएंगे आज सपना देखने पुराने शहर में लोग सपना देखना बंद कर दी क्यूंकि पैसा कमा के गाड़ी करिदना है तो गाड़ी रखेंगे कहा और गाड़ी ले जाएंगे कहा तो जालना रोड और चंपा चोक का जो है हमारा मास्टिक प्लाइन में उसका जाइन्ट मेजरमेंट का हमने कारवाइट फुरू कर दिये और मैं लोगों का आवन तरूँगा खुशी-खुशी से रजामंदी से आईए आपको जो पंतर रदान आवास यूजना में हम गर दिलाएंगे और टीडियार चाहिए तो डीडियार ले लीजिए और लेकिन यह रस्ता होके रहेगा और क्योंकि इसके पहले आपका जो बहु कर दिया है वह रस्ता भी बड़ा हो गया है एक सभी शेहरों के लोगों के लिए उसमें जो 40-50 लोगों का जो गर तूटेगा वोकिन उस पर भी हम ने दिल पर पत्तर रखके कारवाई करते हैं लेकिन वो कारवाई करने के टाइम पर उनका गर का भी इंतजामात हम करके ही कर दो कर दो दो कर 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 दो झाल